Hello everyone, welcome back to my YouTube channel plant perfect. तो हम लेकर आ गए हैं आपके लिए एक नई वीडियो। आज मैं आपको देने वाला हूं अपने Vegetable Garden का टूर। तो जैसा कि मैंने आपको बोला भी था लास्ट वीडियो में, हमने जिसमें पालक हार्वेस्ट किया था उसमें मैंने आपको बोला था कि मैं आपको अपने पूरे गार्डन की वीडियो बनाकर दिखाऊंगा कि हमने कौन-कौन सी Winter Vegetables इस साल ग्रो की हैं। तो आज की ये वीडियो वही होने वाली है। मैं आपको देने वाला हूँ अपने Vegetable Garden का पूरा टूर। वैसे अगर आपने वो हार्वेस्टिंग वीडियो देखी होगी जिसमें हमने पालक हार्वेस्ट किया था, तो उसके साथ हमने कुछ और पत्तों वाली सब्जियां हार्वेस्ट की थी। उसके अलावा भी हमारी कुछ सब्जियां ग्रो हो रही हैं जो आप इस वीडियो में देखने वाले हैं। साथ ही वहाँ पर दो चार फ्रूट्स के प्लांट भी हैं, वो मैं आपको दिखा दूंगा इस वीडियो में। अगर आपने मेरी एक और वीडियो देखी होगी जिसमें हमने नारंगी हार्वेस्ट की थी, तो वो हमारा नारंगी का पेड़ भी वहीं पर है। वो वाली वीडियो भी आप मेरे यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। बाकी अभी आज की वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए आपको दिखाते हैं हमारा Vegetable Garden.
तो हम आ गए हैं अपने गार्डन में और जो आप स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं ये हमारा पालक है। आज की वीडियो भी चलिए पालक से ही शुरू करते हैं। तो हमारा पालक जब हमने कट किया था तो लगभग एक हफ़्ता हो चुका है और अब हमारा पालक दोबारा तैयार हो गया है कट करने के लिए। इसको भी जल्दी ही हम कट करने वाले हैं। फिर हमारी दूसरी क्यारी में हमने लगाया धनिया। धनिया हमारा अच्छा ग्रो हो रहा है। धनिया तो लगभग हम रोज़ ही हार्वेस्ट करते रहते हैं, तो जितनी ज़रूरत होती है उतना धनिया रोज़ लेके चले जाते हैं। फिर हमारा तीसरी क्यारी में मैं आपको लेके जा रहा हूँ, यहाँ पे हमने लगाई है मेथी। मेथी भी मैंने दो तीन दिन पहले ही काटी है, तो अभी तो थोड़ी छोटी-छोटी है। अभी आप देख सकते हैं कुछ पत्ते आ रखे हैं। काफ़ी बड़ी हो गई थी हमारी मेथी और मैंने दो तीन दिन पहले ही इसको कट किया है, तो अभी तो थोड़ा टाइम लगेगा इसको दोबारा ग्रो होने में। उसके बाद हमारा चौथी क्यारी में इस लाइन में है हमारा बथुआ। बथुआ भी हमने उस टाइम हार्वेस्ट किया था और मैंने आपको बताया था कि बथुआ हम यूज़ करते हैं यूजुअली पराठे बनाने के लिए, पर हम मैंने उस दिन भी थोड़ा सा साग के लिए ले लिया था। अब मैं वापस आ गया हूँ। ये हमारी पालक वाली जो पहली क्यारी थी उसके बराबर वाली क्यारी देखते हैं। तो साइड में आप देख सकते हो, साइड साइड में मैंने एक और बैच मूली का लगा दिया है। ये हमारी मूलियाँ तैयार हो जाएंगी कुछ टाइम में। और बीच में क्यारी में जो हमने लगाया है ये हमारे सेव चने के पौधे। सेव चने की फलियाँ होती हैं, ये भी एक तरह की बीन्स होती हैं। तो ये हमारा थोड़ा टाइम लगेगा अभी इनको ग्रो होने में, अभी तो पौधे छोटे हैं, तो इन पे फलियाँ लगेंगी तो फिर वो बाद में हम जब तोड़ेंगे तो मैं आपको अलग से एक वीडियो ज़रूर दिखाऊंगा बना के। फिर हमारी दूसरी क्यारी में ये हमारे काले चने हैं। तो जैसा मैंने लास्ट टाइम भी बोला था कि हमारे काले चने काफ़ी ईजिली ग्रो हो जाते हैं और बहुत तेज़ी से ये बढ़ते हैं, तो आप चने के साग के लिए इनको ग्रो कर सकते हो और आपको बीज लाने की भी ज़रूरत नहीं है। आप घर पे जो काले चने खाते हैं उन्हीं से इनको ग्रो कर सकते हैं। नेक्स्ट क्यारी में चलिए दिखाते हैं आपको क्या है। ये आप देख सकते होंगे कि ये मूली जैसे आपको लग रहे होंगे, लेकिन हम इसको मूली की तरह नहीं ग्रो कर रहे हैं। ये हमने लगाए हैं सींगरों के लिए। तो आप देख सकते हो काफ़ी घने भी हैं ये, इसीलिए घने किए हैं क्योंकि इनके नीचे मूली नहीं बैठती, इसका बीज थोड़ा अलग होता है। ये सिर्फ हम फलियों के लिए ग्रो कर रहे हैं इसको, तो हमारे सींगरे इस पे लगेंगे। इस लाइन में हमारी लास्ट क्यारी में मैंने अभी-अभी कुछ पौधे लगाए हैं, तो मैंने कुछ ट्रांसप्लांट किए हैं। ये गोभी के पौधे यहाँ पर लगा रखे हैं मैंने।
ये हमारे छोटे छोटे गोभी के पौधे मैंने कुछ ही दिन पहले लगाए हैं, अभी ये चल गए हैं वैसे। और साथ में आधे में हमने लगाई है हरी प्याज, तो हमारी जो स्प्रिंग अनियन होती है उसके कुछ पौधे मैंने लगाए हैं। तो ये पौध मैंने अभी ला के यहाँ पे ट्रांसप्लांट किए हैं प्लांट्स। तो मैंने आपको ये वाली पूरी लाइन दिखा दी है, इसमें आप देख सकते हो चार क्यारियाँ थी और इस वाली में भी चार क्यारियाँ थी जो मैंने आपको दिखाया था। ये हमारी बथुए वाली क्यारी है और साइड में हमने यहाँ पे मूली लगाई हुई है। यहाँ पे बीच में आप देख सकते हो एक बीट रूट का प्लांट है, बीट रूट मतलब चकुंदर। मैंने इस साल जो सीड्स ग्रो किए थे वो शायद ख़राब थे, तो उसमें से सिर्फ एक पौधा ग्रो हुआ था। और अभी गोभी के साथ मैंने कुछ और पौधे यहाँ से मार्केट से ला के लगाए हैं, वो भी थोड़े मुरझाए हुए हैं, पर होपफुली ये सब ठीक हो जाएंगे और हमारे बीट रूट चल जाएंगे। साइड में मैंने अभी आपको बताया कि ये सब मैंने मूली लगाई हुई है। तो मैंने आपको आधी तरफ की सब्जियाँ दिखा दी हैं। इस वाली चार क्यारियों में क्या क्या लगा है, फिर ये पालक वाली चार क्यारियों में पालक, धनिया, मेथी और हमारा बथुआ खड़ा है। लास्ट में कुछ मूली के पौधे हैं, वो सब मैंने आपको दिखा दिया है। तो हमारा आधा लगभग सब्जियाँ ख़त्म हो चुकी हैं। अब आ जाते हैं इधर वाली साइड। यहाँ पे पहले वाली क्यारी में हमारी कुछ मूलियाँ लगी हैं, बीच में कुछ खाली स्पेस है तो वहाँ से हम मूली निकाल चुके हैं। फिर हमारे ये कुछ भिंडी के पौधे हैं। भिंडी अभी दस दिन पहले तक भी हमारी लग रही थी, लेकिन अभी थोड़ी सर्दी बढ़ गई है तो इन पे फ्लावर्स आने बंद हो गए हैं। बस मैंने इनको छोड़ा है तो कुछ इन पे भिंडी लगी हुई है जो मैंने पकने के लिए छोड़ी है। जैसे आप ये वाली देख सकते हैं, ये पक जाएगी तो हम उसका बीज रख लेंगे। उसमें आप देख सकते हो ये वाली जैसे भिंडी पक गई थी तो इसमें से भी हमने सीड्स निकाल लिए हैं। उसके बाद हमारे यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आगे हैं हमारे बैंगन के पौधे, आप देख भी सकते हैं यहाँ पे बैंगन लगे हुए हैं। एक ये रहा बैंगन, ये मैंने इसी साल लगाए थे वैसे समर्स में बैंगन के पौधे, और हमारे बैंगन के पौधे काफ़ी बड़े हो गए थे। अभी जब हमने पालक बोया था तो उस टाइम मैंने इनको पूरी तरह से काट भी दिया था और फिर ये दोबारा से इतने ग्रो हो चुके हैं। और आप देख सकते हो काफ़ी सारे बैंगन भी इन पे लगे हुए हैं। ये यहाँ पे इस एरिया में लगभग पाँच छः बैंगन के पौधे हैं जो हमारे पूरे अच्छे से फैल चुके हैं। इधर से दूसरी साइड से मैं आपको दिखा रहा हूँ तो हमारे ये बैंगन के पौधे, बैंगन वाली साइड में जो क्यारी है वहाँ पे, यहाँ पे भी कुछ मूली लगी है और बीच में हमने लगाई है यहाँ पे गाजर। ये हमारे कुछ गाजर के पौधे हैं। गाजर भी मेरी इस साल अच्छे से ग्रो नहीं हुई, पता नहीं बीज ऐसा क्या हुआ, तो कुछ ही गाजर के पौधे हैं, लेकिन ठीक है अभी अच्छे चल रहे हैं जितने भी गाजर के पौधे हैं। उसके बाद चलिए नेक्स्ट क्यारी में दिखाते हैं आपको क्या लगा हुआ है। यहाँ पे साइड में तो यहाँ पे भी कुछ मूली के पौधे ही हैं और बीच में हमारे ये सोए के कुछ पौधे हैं। सोया तो हमेशा खुद ही ग्रो हो जाता है हर साल, इसका बीज के रह जाता है और वो सर्दियों में खुद ही ग्रो होने शुरू हो जाते हैं। फिर आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ हरी प्याज के पौधे हैं और ये हमारा एक गोभी का पौधा है। तो इस वाली क्यारी में हरी प्याज लगी है और एक गोभी का पौधा है। फिर बाद में इधर आप देख सकते हैं यहाँ पे भी एक पैच था ये जिसमें हमने भिंडी लगाई हुई थी।
इस पर भी भिंडी काफ़ी लग रही थी अभी तक, लेकिन अब मैंने सिर्फ इनको पकने के लिए छोड़ दिया जैसा मैंने आपको बताया। तो इनसे हम सीड्स कलेक्ट कर लेंगे। बस अभी लास्ट तो और कुछ भिंडी नहीं आ रही है इन पे। उसके बाद यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, ये हमारा दूसरा वाला पालक है जो मैंने आपको बताया था जब हमने हार्वेस्ट किया था। ये वाला पालक हमारा साल भर ग्रो होता है और इसको आप कटिंग से ग्रो कर सकते हो। ये आप देख सकते हो कितने अच्छे से ये भी दोबारा इसमें ग्रोथ आ गई है जब हमने लास्ट टाइम हार्वेस्ट किया था। और यहाँ इसका फूल है, इस पर पिंक कलर के फूल आते हैं। ये एक और भिंडी जो मैंने पकने के लिए छोड़ी है, इन सब का सीड्स हम कलेक्ट करके रख लेंगे, फिर हम गर्मियों में अपनी भिंडी को ग्रो करेंगे। ये हमारा पालक काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है, दोबारा हार्वेस्ट के लिए रेडी है। फिर आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड में हमारा एक और गोभी का पौधा है। अभी तो छोटा है, गोभी आनी शुरू नहीं हुई है हमारी। फिर यहाँ पे थोड़े से हमारी शलजम मैंने लगाई हैं। मैंने कुछ सीड्स ऐसे ही डाल दिए थे शलजम के, क्योंकि घर में ज़्यादा कोई शलजम खाता नहीं है। फिर हमारे साइड में ये और दो गोभी के पौधे हैं, अभी इनमें भी गोभी आनी शुरू नहीं हुई है। ग्रोथ अच्छी हो रही है इनकी, तो जल्दी हमें गोभी मिल जाएगी। फिर इस वाली क्यारी में भी मैंने आपको सब दिखा दिया। शुरू में मूली, गाजर, फिर हमारी यहाँ पे बीच में प्याज थी, हरी प्याज, और यहाँ पे कुछ शलजम और गोभी के पौधे हैं। ये हमारे शलजम के पौधे अभी काफ़ी छोटे हैं। फिर साइड में लास्ट वाली लाइन में मैं आपको दिखा देता हूँ कौन-कौन सी क्यारी हैं। सबसे पहले क्यारी में हमने धनिया ही लगाया है, एक और बैच हमने धनिया का लगा दिया है, क्योंकि धनिया तो कितना भी लगा लो कम ही रहता है। तो इस वाली पहली क्यारी में धनिया है, दूसरी क्यारी में एक और बैच हमने लगा दिया है अपना पालक का। सबसे ज़्यादा तो धनिया और पालक ही हमारा सर्दियों में खाया जाता है, तो एक और क्यारी में हमने पालक लगाया हुआ है। फिर इस लाइन की इस वाली क्यारी में हमने लगाए हैं, मैंने अभी अभी कुछ दिन पहले ही ये कुछ गोभी के पौधे लगाए हैं नए, तो बाज़ार से ला के मैंने इसके सैपलिंग्स लगाए हैं। हमारे गोभी के पौधे वैसे तो चल गए हैं, ये बीच बीच में जो थोड़ा स्पेस था वहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा मेरे पास प्याज के पौधे बच गए थे, तो मैंने गोभी के बीच में कुछ प्याज लगा दिए हैं। प्याज ज़्यादा स्पेस लेती नहीं है, तो हमारे इनके बीच में ग्रो होते रहेंगे वो। फिर ये थर्ड वाली क्यारी में हमारी गोभी थी और इस वाली क्यारी में भी मैंने गोभी लगाई है। तो ये मिक्स हैं, बंद गोभी और फूल गोभी के कुछ कुछ सैपलिंग्स हैं। वैसे तो ये पौधे चल गए हैं, पर होपफुली जल्दी से ये ग्रोथ पकड़ लेंगे और हमको इन पे गोभी देखने को मिलेगी। तो इस वाली क्यारी में भी मैंने आपको दिखा दिया है। सबसे पहले हमारा धनिया था, फिर इसमें पालक था, इधर साइड में कुछ गोभी के पौधे थे, यहाँ पे हमारी मूली थी और फिर गाजर, ये लास्ट में ये भी मूली है। और ये हमारे थे भिंडी के पौधे, जिनमें मैंने आपको बोला कि कुछ भिंडियाँ मैंने पकने के लिए छोड़ी हुई है। जैसे आप ये वाली देख सकते हो, काफ़ी बड़ी हो गई है ये भिंडी। ये बीज पक जाएंगे तो हम इनको हार्वेस्ट कर लेंगे बाद में। और ये हमारे बैंगन लगे हैं। तो मैंने सभी आपको दिखा दिया है कौन कौन सी Winter Vegetables लगी हैं। तो मेनली तो हमारा पालक, धनिया, मूली और कुछ पौधे गाजर के हैं। अभी अभी हमने गोभी लगाई है, तो मैंने सब आपको दिखा दिया है, आप देख सकते हो।
ये सब पूरा मैंने आपको गार्डन दिखा दिया है। तो ये हमारी विंटर वेजिटेबल्स थी। उसके बाद मैं आपको दिखा देता हूँ साइड में हमारी समर की एक वेजिटेबल लगी हुई है अभी तक, जिसमें समर्स में तो बिल्कुल सब्जियाँ नहीं लगी। इस बार हमने समर में एक भी लौकी नहीं खाई है, लेकिन अभी हमारी लौकी की बेल काफ़ी अच्छी चल रही है तो शायद अभी हमें विंटर्स में कुछ लौकी खाने को मिल जाए। दशहरे के टाइम पे इस पर वैसे आनी शुरू हो गई थी, लेकिन दो तीन लौकी लगी और उसके बाद फिर से ये लौकी लगनी बंद हो गई। अभी काफ़ी अच्छी चल रही है बेल, तो होपफुली शायद कुछ लग जाए और हमको कुछ लौकी हार्वेस्ट करने को मिले इस साल। उसके बाद मैंने स्टार्टिंग में बोला था कि दो चार फ्रूट्स के भी हमारे यहाँ पर कुछ प्लांट लगे हुए हैं। तो आप सबसे पहले जो ये देख रहे हैं, ये हमारा नारंगी का पेड़ है। इसी से हमने अभी नारंगी कुछ हार्वेस्ट करी थी जिनका हमने अचार बनाया था। वो वाली वीडियो आप मेरे यूट्यूब पर देख सकते हैं। यहाँ पे अभी एक हरी नारंगी लगी है, बाकी तो हमने सब जितनी भी पकी थी वो सब तोड़ ली थी और उनका अचार बना लिया था। इसके बाद हमारा यहाँ पर ये अमरूद का पेड़ है। अमरूद इस पर यूजुअली गर्मियों के मौसम में ज़्यादा आते हैं। अभी कुछ कुछ लगे हैं लेकिन पक नहीं रहे हैं अभी कुछ, तो सर्दी थोड़ी और होगी तो शायद कुछ दिन में ये पक जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आ जाते हैं, ये है हमारा कनेर का पेड़ जो आप देख रहे हैं। कनेर यहाँ पे बहुत सारे उगे हुए हैं। और इसके बाद हमारा एक और नारंगी का पेड़, ये भी मैंने लास्ट वाली वीडियो में दिखाया था। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ नारंगी लगी हुई हैं और ऊपर भी कुछ नारंगी लगी है। और मैंने आपको रीज़न भी बोला था कि ये चल क्यों नहीं रहा था इस बार अच्छा, क्योंकि ये कनेर ने पूरी तरह से कवर कर लिया था। तो जो हमारा मेन कनेर का पेड़ है वो ये वाला ऊपर है, जिसकी मैंने ब्रांचेस कट कर दी हैं जो हमारी नारंगी के ऊपर आ रही थी। और यहाँ पे इतने सारे कनेर के पेड़ हमारे उग चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे ये रह गया हमारा, ये हमारा मालाबार स्पिनच, जो हमारा बेल वाला स्पिनच होता है, वो वाली बेल हमारी ये यहाँ पे फैल रही है। आप देख सकते हैं इसमें फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है। इसके फिर बीज आ जाते हैं, हम इसको बीज से भी ग्रो कर सकते हैं। फिर यहाँ पे हमारा एक और अमरूद का पेड़ है, ये इसी साल खुद से ग्रो हुआ है, चल रहा काफ़ी अच्छा है वैसे ये भी, तो इसी साल ग्रो हुआ था खुद ही गर्मियों में। ये हमारी मालाबार स्पिनच की बेल यहाँ तक फैली हुई है। फिर उसके बाद हमारा यहाँ पे लगा हुआ है ये एक नींबू का पेड़। ये वैसे दो साल का लगभग हो चुका है, लेकिन इस पर अभी नींबू आए नहीं है। ये मोटे वाले नींबू का पेड़ है वैसे। फिर लास्ट में यहाँ पे हमारा आम का पेड़ है, ये भी काफ़ी बड़ा हो चुका है। इस पर भी लास्ट ईयर फ्लावरिंग तो हुई थी लेकिन आम नहीं लगे थे। होपफुली इस साल इस पर आम आ जाएंगे। आप देख सकते हैं मैंने अब आपको पूरा गार्डन दिखा दिया है, अपने प्लांट्स भी दिखा दिए हैं और जो जो हमने सब्जियां लगाई हैं वो सब भी दिखा दी है। पूरा गार्डन का टूर करने के बाद हम लोग वापस आ गए वहीं जहाँ से हमने वीडियो शुरू की थी।
अगर आप अभी तक वीडियो को देख रहे हैं तो आपने पूरी वीडियो देख ली होगी। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना और ये भी बताना कि आपकी इनमें से फेवरेट विंटर वाली सब्ज़ी कौन सी है। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना, शेयर कर देना और चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। Till then thanks for watching, happy gardening.